दोस्तों Giri Tutorials के इस प्लेटफॉर्म पे आपका बहुत बहुत स्वागत है और आज आपकी जो मांग थी वो लेसन लेकर मैं आ गया हूं। सबसे पहले मैं ये बता दूं कि इस वीडियो को देखने के बाद आपको बाकी कुछ करने की कोई जरूरत नहीं है, इस वीडियो में सब कुछ कवर है। यहां तक कि इस वीडियो में मैं आपको फॉर्मूले भी याद करवाऊंगा। बहुत सारे जगह पे आपको फॉर्मूले डायरेक्ट लिखे होंगे, बट यहाँ पे मैंने कोई भी फॉर्मूले नहीं लिखे हैं, मैं आपको खुद लिखवाऊंगा और आपको याद भी करवाते जाऊंगा। जबकि अगर मैं यहाँ फॉर्मूला लिख रहा हूँ तो मुझे खुद याद होना चाहिए, तो मैं आपको सिखा सकता हूँ ना। Then इसके बाद आपने अभी तक अगर कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री का वन शॉट नहीं देखा होगा तो please Giri tutorial coordinate geometry one shot video search करो, आपको मिल जाएगा। और दूसरा मैंने ट्रिग्नोमेट्री पे बना दिया और तीसरा आज मैं बना रहा हूँ। और आपकी जो मांग होगी प्लीज नीचे कमेंट करना, जल्दी हम उसे भी फुलफिल कर देंगे। तो देखो यहाँ पे सबसे पहले क्यूबॉइड के लिए आपको क्या क्या चीज़ों पे ध्यान देना चाहिए। क्यूबॉइड के लिए आपको कुछ चीज़ें याद रहनी चाहिए। सबसे पहले आपको क्यूबॉइड में पता होना चाहिए लेंथ है, ये ब्रेथ है और ये क्या हाइट है। तो अगर मुझे वॉल्यूम ऑफ क्यूबॉइड निकालना है तो क्या आएगा formula, L into B into H. बस ये तीनों को मल्टीप्लाई कर दो, I think याद हो गया। वॉल्यूम वाले पार्ट बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। वॉल्यूम ऑफ क्यूबॉइड क्या आएगा, L into B into H. वैसे ही सेम यहाँ पे टोटल सरफेस एरिया निकालना है तो आप ये एल है, ये बी है और ये एच है, यहाँ पे टू लिखो और साथ में ये दो दो को लिखने का। यहाँ पे क्या आएगा एल बी, फिर क्या आएगा इसके बाद ये दो ले लो बी एच, फिर क्या आएगा फर्स्ट एंड लास्ट, तो क्या आएगा एल एच हो गया। Then इसके बाद अगर आप क्यूब में आते हो, क्यूब में हर एक साइड उसका सेम होता है और उसके साइड को हम एल लेते हैं, उसका हर एक साइड एल होता है। तो क्यूब में अगर टोटल सरफेस एरिया की बात करें तो सिक्स फेसेस होते हैं टोटल। अगर क्यूब में बात करोगे तो सिक्स फेसेस, जैसे ये one two three four five six, ऐसे टोटल सिक्स होते हैं। तो इसलिए टोटल सरफेस एरिया का फॉर्मूला क्या आएगा, सिक्स एल स्क्वायर। बाद में लेटरल सरफेस एरिया इसमें भी होता है, उसे अगर आपको याद करना है तो आप बुक में दिया है, याद कर लो। Total lateral surface area of cube का फॉर्मूला होता है, लेटरल मतलब बस हम चार सरफेस ही लेंगे, तो इसलिए यहाँ पे फॉर्मूला आएगा फोर एल स्क्वायर, याद रखना। एंड then volume, जैसे यहाँ पे हम L into B into H लिखे तो वैसे इसके सभी साइड सेम होते हैं, एल भी सेम होगा, बी भी, एच भी, सब सेम होगा। तो L into L into L क्या होगा, एल क्यूब। तो I think आपको याद हो गया, ये दो चीजें आपको याद हो गया। जल्दी से दोनों चीजों को रिवाइज कर लो, then आगे बढ़ते हैं। अब देखो आगे आ रहे हो आप, यहाँ पे आपको सिलेंडर दिखाई दे रहा है और कोन, ये बहुत कंफ्यूजिंग होता है पर कोई टेंशन नहीं है। सबसे पहले हम इसके वॉल्यूम का फॉर्मूला याद रखेंगे। देखो वॉल्यूम का फॉर्मूला बहुत ईजी है, पाई आर स्क्वायर एच, ये आपको याद हो गया। वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर याद हो गया आपको, पाई आर स्क्वायर एच. वैसे ही वॉल्यूम ऑफ कोन का भी सेम है, पाई आर स्क्वायर एच, तो स्टार्टिंग में वन बाय थ्री। क्या बात है सर, आपने बहुत ईजी कर दिया, पाई आर स्क्वायर एच और बस यहाँ पे क्या है वन बाय थ्री। सेम यहाँ पे अगर कर्व सरफेस एरिया की बात करो तो अगर हम सरकमफरेंस का फॉर्मूला अगर आपको याद है तो तुम्हें याद है टू पाई आर याद होगा सरकमफरेंस का फॉर्मूला, और ऊपर के हाइट पे जाओगे तो एच, और आपको ये भी पता होना चाहिए कि सर्कल के आ, सिलेंडर के इस वाले पार्ट को हम आर लेते हैं रेडियस, और बाद में ये हमारा क्या हाइट है। Then इसके बाद ये हमारा कर्व सरफेस एरिया याद हो गया। टोटल सरफेस एरिया का जो फॉर्मूला है वो देखो मैं सेम लिख रहा हूँ टू पाई आर, ये देखो ये सेम लिखा है इसका, और बस यहाँ पे ये जो एच है उसको अंदर लिखा है एच प्लस आर, याद हो गया। सेम लिखने का, लास्ट वाला अंदर लिखने का प्लस आर लेना है। सेम यहाँ पे देखो कर्व सरफेस एरिया, हाँ यहाँ पे कर्व सरफेस एरिया का फॉर्मूला आएगा पाई आर एल, याद रखना है पाई आर एल, एल मतलब यहाँ पे स्लैंट हाइट है, ये देखो एल, और ये क्या है हमारा आर, और ये क्या हमारा एच, पाई आर एल। और यहाँ पे भी सेम टोटल सरफेस एरिया में क्या आएगा पाई आर, और ये जो लिखा है इसको अंदर लिखो, और प्लस हमने क्या लिया था यहाँ पे प्लस आर लिया था, तो यहाँ पे भी सेम क्या आएगा प्लस आर। देन इसके बाद अगर आप एरिया ऑफ बेस देखोगे, इसके बेस में क्या दिखाई दे रहा है आपको, सर्कल दिख रहा है, तो इसका एरिया ऑफ बेस का फॉर्मूला क्या आएगा पाई आर स्क्वायर. मुझे ऐसा लग रहा है कि मैं बहुत अच्छे से आपको याद करा रहा हूँ। इसका भी एरिया ऑफ बेस क्या आएगा पाई आर स्क्वायर, क्योंकि सर्कल है। जल्दी जल्दी यहाँ तक वीडियो को रोक लो, देन आगे बढ़ो। थोड़ा सा टाइम लगेगा वीडियो देखने के लिए, पर ये सब चीजें याद हो जाएगी ना तो आगे चुटकी में आप चीजों को कवर कर लोगे। देन इसके बाद अब देखो स्पीयर है, स्पीयर का सरफेस एरिया का फॉर्मूला होता है फोर पाई आर स्क्वायर. क्या आएगा four pi r square, pi r square याद है, बस आगे फोर ले लो। वॉल्यूम का फॉर्मूला है four upon three pi r cube, याद रखना four upon three pi r cube किसका फॉर्मूला है वॉल्यूम। सेम है देखो हेमीस्फीयर है, हेमीस्फीयर मतलब इसका हाफ पार्ट, अगर इसका हाफ पार्ट वॉल्यूम है जैसे फोर है तो यहाँ पे क्या आएगा two upon three pi r cube, याद हो गया। ये दोनों फॉर्मूला भी याद हो गया। देखो बिना फॉर्मूला याद किए अगर आप, मैं अगर डायरेक्ट दे दूं फॉर्मूला ये सब है, मतलब नहीं है ना, जब तक फॉर्मूला नहीं याद करोगे लेसन का कुछ मतलब नहीं है। और मैं जैसे ट्रिक से याद करा रहा हूँ याद कर लो। देखो फोर का आधा कितना टू। देन अगर हम टोटल सरफेस एरिया की बात करें, जैसे यहाँ पे आ, अगर मैं ये देखो ये फोर है तो उसका अगर हाफ वाला पार्ट, ये जो कर्व वाला पार्ट है उसका हाफ होगा, तो कर्व वाला पार्ट है क्योंकि ये कर्व वाला पार्ट मैं ले रहा हूँ, तो यहाँ पे क्या आएगा फोर का आधा क्या आएगा two pi r square. Curve surface area उसका आधा होता है, फोर का आधा टू पाई आर स्क्वायर. पर अगर मैं टोटल की बात करूँ तो नीचे एक और सर्कल है, तो अगर ये टू पाई आर स्क्वायर है और नीचे एक और सर्कल है, टोटल में सब आ जाएगा, तो टोटल कितना हो जाएगा three pi r square. And then area of base, base में क्या है सर्कल है, तो इसलिए क्या आएगा पाई आर स्क्वायर. ये भी हो गया, पूरा का पूरा हमारा फॉर्मूला डन हो गया। तो प्लीज जल्दी जल्दी फॉर्मूले को एक बार रिवाइज करो, देन वन बाय वन हम अब क्वेश्चन के ऊपर आएंगे। तो यहाँ पे आपको वीडियो को थोड़ा सा रोक देना चाहिए, एक बार पूरे फॉर्मूले को रिवाइज करना चाहिए। सर ने क्यूबॉइड, क्यूबॉइड का क्या बताया था, देन क्यूब का क्या बताया था, देन हम आगे बढ़ते हैं। अब हम वन बाय वन हम क्वेश्चन याद करेंगे, पर क्वेश्चन के पहले ये चीज याद रखना, सबके फॉर्मूले सबको याद हो जाने चाहिए। चलते हैं अभी आगे, नेक्स्ट क्वेश्चन अभी सॉल्व करते हैं। अब देखो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ो और वन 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 सॉल्व करो। फाइंड वॉल्यूम ऑफ स्पीयर। अगर मैंने आपको फॉर्मूला नहीं याद कराया रहता तो आप सॉल्व ही नहीं कर पाते, कर ही नहीं पाते। अब याद आ रहा है volume of sphere sir four upon three pi r cube और डायमीटर सिक्स सेंटीमीटर दिया है। तो देखो मैं यहाँ पे क्वेश्चन को कैसे लिखना है, गिवन गिवन हमारा डायमीटर कितना है, सिक्स सेंटीमीटर, और एक्चुअली अपने को रेडियस चाहिए। तो दोस्तों याद रखना डायमीटर का रेडियस क्या होगा, हाफ रहेगा। तो इसलिए मैं देखो डी बाई टू लिखा, डी कितना है सिक्स डिवाइड बाई टू कितना हो जाएगा थ्री सेंटीमीटर। तो अपने को आर पता चल गया, आर अपना कितना है दोस्तों थ्री सेंटीमीटर, आर अपना कवर हो गया। अब हम आगे चल रहे हैं, हमें क्या निकालना है दोस्तों, वॉल्यूम ऑफ स्पीयर। तो देखो मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ volume of sphere equal to क्या है formula, four upon three pi r cube, square मत लेना, पाई आर क्यूब। अब देखो यहाँ पे फोर अपॉन थ्री, पाई का वैल्यू इन्होंने बोला है थ्री पॉइंट वन फोर लेने को, नहीं तो पाई का वैल्यू हम हमेशा क्या लेंगे ट्वेंटी टू बाय सेवन, बट यहाँ पे इन्होंने बोला है तो अपने को वैसा वैल्यू लेना होगा। तो यहाँ पे हम क्या लेंगे three point one four into r cube, r cube मतलब यहाँ पे क्या आएगा थ्री का क्यूब, दिखाई दे रहा है यहाँ पे आर का मतलब हमने थ्री का क्यूब लिखा। तो फाइनली ये क्या हो जाएगा four upon three, three point one four into three into three into three, cube मतलब थ्री टाइम लिखना है। अब यहाँ पे एक थ्री और एक थ्री कैंसिल हो गया, तो फाइनली देखो थ्री थ्री जा क्या होगा नाइन, एंड नाइन फोर जा कितना होता है, नाइन फोर जा मल्टीप्लाई करके देखना, या नाइन फोर जा अगर तुम्हें आता होगा नाइन फोर जा thirty six multiply by three point one four. अब तुम्हें क्या करना है, सॉरी हाँ, अब तुम्हें क्या करना है, जस्ट ये दो नंबर को मल्टीप्लाई करो। अब देखो मल्टीप्लाई करने का भी सिस्टम बता दे रहा हूँ, किसी का कुछ रॉन्ग नहीं होगा। थ्री वन फोर को डायरेक्ट थर्टी सिक्स से मल्टीप्लाई करो, three one four multiply by thirty six, थोड़ी बहुत चीजें ये सब करोगे तो कभी कैलकुलेशन रॉन्ग नहीं होगा। अब यहाँ पे देखो सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, टू कैरी, सिक्स वन जा सिक्स और टू कितना होगा एट, सिक्स थ्री जा एटीन, एटलीस्ट टेन तक टेबल आना चाहिए कैलकुलेशन अगर करने आ रहे हो तो। यहाँ पे जीरो, थ्री फोर जा ट्वेल्व, वन कैरी, थ्री वन जा थ्री और वन फोर एंड थ्री थ्री जा नाइन। तो यहाँ पे क्या है फोर, ये जीरो, वन कैरी, ट्वेल्व और थर्टीन, वन कैरी, नाइन और टेन इलेवन। तो कितना है हमारा इलेवन, इलेवन थ्री जीरो फोर। अब देखो ये वॉल्यूम है, जहां पे भी दोस्तों वॉल्यूम आया ना और हमें क्वेश्चन सेंटीमीटर में दिया तो सेंटीमीटर क्यूब लिखना, कहीं पे भी अगर एरिया आया तो सेंटीमीटर स्क्वायर लिखना, ये चीज याद रखना। और यहाँ पे पॉइंट के बाद कितना नंबर है, टू नंबर है, तो पीछे से दो नंबर के बाद पॉइंट लगा दो, तो one one three point zero four centimetre cube. अब चलते हैं हम, तो इस टाइप से ही अगर देखो इस टाइप से अगर आप, अगर आपको पूरे के पूरे फॉर्मूले याद है, अगर समझो मैंने ये वाले फॉर्मूले याद नहीं किए होते, ये फॉर्मूले नहीं याद किए होते तो मैं वो सम कर ही नहीं पाता। इसलिए सबसे पहले फॉर्मूला याद रखना है, देन कैलकुलेशन कैसे करना है वो भी सीख लेना है। तो मैंने देखो कैलकुलेशन भी करके आपको सिस्टमेटिक बताया, तो ऐसे अगर आप सॉल्व करोगे तो इस टाइप का एक इजी क्वेश्चन तो आने वाला ही है। आपको नॉर्मली दिया होगा वैल्यू, एल का वैल्यू दिया होगा, क्यूब का दिया होगा, कुछ भी दिया होगा, और आपको बोला होगा वॉल्यूम निकालो, इसका वॉल्यूम निकालो, उसका वॉल्यूम निकालो, तो फॉर्मूला मैंने याद करा दिया, तो एक पार्ट आपका फिक्स हो गया, मतलब कहीं ना कहीं आपके तीन मार्क्स तो फिक्स हो चुके हैं, तीन मार्क्स आपको आराम से मिलेंगे। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन है सरफेस एरिया। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन कितना इजी है, ध्यान से देखना। सरफेस एरिया मतलब वही आपको सरफेस एरिया निकालना है स्फीयर का, और उसका रेडियस हमें कितना दिया सेवन सेंटीमीटर। बस सरफेस एरिया का फॉर्मूला याद होना चाहिए। क्या है फॉर्मूला, कमेंट करके बताओ, कमेंट होना चाहिए। Surface area of sphere, surface area of sphere क्या है, four pi r square. Direct आ जाएगा आंसर। आर का वैल्यू दिया, आप आराम से सॉल्व कर लोगे। Total surface area of cylinder, देखो सिलेंडर का अपने को टोटल सरफेस एरिया निकालना है। आपने फॉर्मूला याद किया सिलेंडर का, याद है two pi r h plus r, ये फॉर्मूला याद है ना आपको। If the radius of its base is five centimetre, मतलब उसका रेडियस अपने को कितना पता चल गया five centimetre, and its height is forty centimetre, मतलब एच अपने को फोर्टी सेंटीमीटर पता चल गया। देखो ये एच पता चल गया, आर पता चल गया, बस पाई का वैल्यू रखो, आराम से सॉल्व हो जाएगा। तो ये दो क्वेश्चन आपको सॉल्व करना है और कमेंट करके मुझे बताना है कि जिससे मुझे लगेगा कि आपका प्रैक्टिस हो रहा है, क्योंकि बस वो एक क्वेश्चन सॉल्व करके नहीं चलेगा। चले आगे, हाँ ये क्वेश्चन मैं सॉल्व कर दे रहा हूं इस टाइप का। देखो क्या लिखा, the diameter of cuboid, sorry diameter नहीं लिखा है, dimension. The dimension of cuboids are 44, 21 and 12। कभी भी क्यूबॉइड में अगर तीन डायमेंशन आ रहे हैं तो हमने याद किया L into B into H, तो यहां पे मैं लिख रहा हूं for cuboid value of L, value of B, value of H. What is value of L? 44 centimeter, बहुत अच्छा समय ये। Value of B 21 centimeter, value of H 12 centimeter, yes, L B H हो गया। अब हमें क्या बोला, it it is melted and cone of height 24 is made, मतलब इसको मेल्ट किया और उसी से हमें क्या बनाया, कोन बनाया, और कोन का हमें हाइट पता है कितना हाइट दिया उन्होंने, 24 centimetre. Find the radius of its base. हमें क्या करना है, रेडियस फाइंड आउट करना है किसका, कोन का। बहुत इजी है। देखो यहाँ पे क्या लिखोगे, यहाँ पे लिखोगे कि क्यूबॉइड इज मेल्टेड एंड क्या फॉर्म हो गया है, कोन इज फॉर्म। वहां से क्या किया, क्यूबॉइड को मेल्ट किया और क्या किया, कोन फॉर्म किया। अगर किसी भी क्यूबॉइड को, अगर समझो क्यूबॉइड है उसको मेल्ट करके अगर कोन बनाया तो दोनों का जो वॉल्यूम है, वॉल्यूम क्या होगा, हमेशा सेम होगा। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, इस सम को सॉल्व करने के लिए वॉल्यूम ऑफ क्यूबॉइड जो है, इसको मैंने क्यूबॉइड को मेल्ट किया, क्या बनाया, वॉल्यूम ऑफ, मतलब हमने कोन बनाया तो वॉल्यूम ऑफ कोन। अगर कभी भी किसी भी चीज को मेल्ट करते हो, कोई भी ऐसा क्वेश्चन आया तो दोनों के वॉल्यूम को सेम रखने का, जैसे volume of cuboid and volume of cone. अब वॉल्यूम तो मैंने आपको सिखाया था दोस्तों, क्यूबॉइड का वॉल्यूम क्या होता है, L into B into H, और इसका वॉल्यूम ऑफ कोन क्या आएगा, वॉल्यूम ऑफ कोन आएगा one upon three pi r square h. याद है आपको formula, one upon three pi r square h. अब बस क्या करना है, यहाँ पे एच एच दो सेम हो गए, इसको एच वन कर दो, इसको आर वन कर दो, तो यहाँ पे ये आर वन हो गया, एच वन हो गया कोन का, बस दोनों में सेम नहीं होना चाहिए, बस अलग हो गया। अब देखो यहाँ पे बस वैल्यू रख दो, एल का वैल्यू कितना है दोस्तों 44, बी का वैल्यू कितना है दोस्तों 21 और एच का वैल्यू कितना है दोस्तों 12, वन अपॉन थ्री हो गया। पाई का वैल्यू दोस्तों बोला है क्वेश्चन में, नहीं बोला है, तो अपन लेंगे twenty two by seven and R one square तो अपने को फाइंड आउट करना है दोस्तों, और एच वन कितना है दोस्तों 24। अब क्या करेंगे, इसको थोड़ा सा ऊपर ले रहा हूँ। हाँ, अब देखो मैं क्या करूंगा, बस हमें कैलकुलेशन सिस्टमेटिक करना है। यहाँ पे देखो 3 के टेबल में 24 आता है, 3 वन जा 3, कितने टाइम में आता है, 3 एट जा। अब यहाँ पे जो भी टर्म बचे, यहाँ पे हमें आर वन स्क्वायर अकेला रखना है, जो भी टर्म बचा है उसको यहाँ पे भेजना है। अब ये सब आपको सीखना है कि मैं किस तरह से कैलकुलेशन कर रहा हूँ। कभी भी आपका कैलकुलेशन मिस्टेक नहीं होना चाहिए। अगर आप ऐसी प्यार सपोर्ट दिखाओगे तो बहुत सारे वीडियोस आपके लिए बना देंगे। 2023 का बोर्ड एग्जाम्स कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, आराम से आप निकाल दोगे। बस ये सब चीज़ें बेसिक से पूरा जा रहा हूँ तो अच्छे अच्छे कमेंट सब कुछ आना चाहिए, जिससे मुझे भी बहुत मजा आया और इससे भारी भारी वीडियो आपके लिए बनाओ। अब देखो यहाँ पे 44 है, यहाँ पे 21 है, ये 12 है, इक्वल के यहाँ पे तो इसको ऐसे ही लिखा। जो चीज़ यहाँ पे ऊपर दिख रहा है उसको यहाँ पे नीचे लिखना है। 22 यहाँ पे ऊपर है तो ये नीचे आ जाएगा, यहाँ पे 8 ऊपर है तो यहाँ पे नीचे आ जाएगा, यहाँ पे देखो 7 नीचे है तो यहाँ पे ऊपर आ जाएगा। अब बताओ कौन सा किस में जाएगा। अगर मैं इसको इससे डिवाइड करता हूँ तो टू ज़ा हो जाएगा, ट्वेंटी टू टू ज़ा फोर्टी फोर। देन इसके बाद ये देखो 4 के टेबल है, फोर टू ज़ा फोर थ्री ज़ा, बाद में ये टू टू कैंसिल हो गए। तो अगर देखोगे ये 21 है और ये सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन आर स्क्वायर। कभी भी अगर दो नंबर सेम है, या तो इसको आप मल्टीप्लाई करके भी निकाल सकते हो, पर ये दो नंबर सेम है और मल्टीप्लिकेशन फॉर्म में है। देखो ये आर का स्क्वायर का यहाँ पे रूट आया, जब दोनों नंबर सेम है तो आप उसका आंसर कैसे लिखते हैं, जैसे अगर समझो रूट के अंदर फाइव इंटू फाइव है तो बाहर आंसर फाइव आएगा, वैसे ही twenty one into twenty one है तो बाहर आंसर क्या आएगा 21 सेंटीमीटर। तो आर का वैल्यू कितना आएगा दोस्तों 21 सेंटीमीटर। तो देखो इस टाइप का भी मैंने एक क्वेश्चन करा दिया आपको। ऐसा अगर कोई मेल्टेड वाला क्वेश्चन आया कि इसको बना के <clears throat> हमने ये मेल्ट किया ऐसा किया, तो समझ जाना दोनों का वॉल्यूम सेम है, तो जस्ट वॉल्यूम लिया, क्वेश्चन सॉल्व हो गया। चलो आगे चलते हैं। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये देखो ये टाइप के भी क्वेश्चन, मेरे अगर मेरा वीडियो अगर आपने सिस्टमेटिक देखा ना तो आपका सब कुछ कवर हो जाएगा, कुछ आपको अलग से पढ़ने की जरूरत नहीं है। देखो यहाँ पे दिया है कि हाउ मेनी, यहाँ पे दिया है कि how many jugs of water can be, can the cylinder pot hold, how many jugs, मतलब कि कितना, ये जो जग है इसमें से हम पानी इसके अंदर डालेंगे, इस पॉट के अंदर अगर हम पानी डालेंगे तो कितना जग्स हम पानी डालेंगे तो इसके अंदर पूरा का पूरा पार्ट क्या हो जाएगा, फुल हो जाएगा। तो कभी भी हाउ मेनी टाइप के क्वेश्चंस आते हैं, मतलब यहाँ पे तुम्हें फाइनली क्या पूछा है, नंबर ऑफ जग्स पूछा है।
तो अगर इस टाइप का कभी भी क्वेश्चन आता है तो दोनों फिगर में से बड़ा कौन सा फिगर है बताओ। अभी मैं मैंने जो डायग्राम बनाया ना थोड़ा सा प्रॉपर नहीं बनाया, ये डायग्राम बुक में देखोगे थोड़ा सा बड़ा है, और अगर तुम देखोगे सेवन सेंटीमीटर है, इसका रेडियस थ्री पॉइंट फाइव सेंटीमीटर है, तो ये बड़ा है और दोनों के हाइट तो सेम है, तो ये फिगर बड़ा है, जो बड़ा है उसको ऊपर लिख दो। और वॉल्यूम से ही खेलना है, किससे खेलना है, वॉल्यूम, इसलिए वॉल्यूम के फॉर्मूले बहुत important. Volume of cylindrical pot, water pot मैं नहीं लिख रहा हूं, लिख लेना। एंड दूसरा है volume of conical water jug, volume of jug लिख रहा हूं, कॉनिकल वाटर जग याद रखना। अब अगर ध्यान से देखोगे तो इसका गिवन डेटा लिख दो हमें, ये एक्चुअली क्या है, कोन है, कोन की तरह दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है, तो इसमें आर जो है वो कितना है, आर जो है वो 3.5 सेंटीमीटर है। बाद में अगर आप देखोगे एच जो है वो कितना है, 10 सेंटीमीटर है। देन इसके बाद अगर इसकी बात करोगे तो ये सिलेंडर है, और सिलेंडर में अगर मैं आर की बात करूँ तो कितना है, 7 सेंटीमीटर, और एच की बात करूँ तो कितना है, 10 सेंटीमीटर। देन यहाँ पे हमने दोनों चीजों को लिखा। देन अब हम क्या करेंगे, वॉल्यूम ऑफ सिलेंड्रिकल पॉट। अब यहाँ पे देखो ये आर है, ये एच है, ये भी आर और एच है, तो इसको वन वन दे दो, दोनों अलग हो जाए बस। अब यहाँ पे वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर का जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, पाई आर स्क्वायर एच। अगर फॉर्मूला मैंने आपको नहीं याद कराया होता, बार बार इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि इसलिए फॉर्मूला याद करना बहुत इंपॉर्टेंट है। वॉल्यूम ऑफ जग कोन की तरह है, one upon three pi r square h. अब आपको क्या करना है, जो आपने वन टू थ्री किसके लिए लिया है बताओ मुझे, सिलेंडर के लिए लिया है, तो इसमें सिलेंडर फर्स्ट वाला है तो ये वन वन हो गया। अब दोनों अलग हो गया, नहीं तो कैंसिल होना पड़ता। अब देखो यहाँ पे ये पाई पाई तो कैंसिल कर सकते हो, सेम है क्योंकि दोनों के वैल्यू पाई के सेम होते हैं। आर वन का वैल्यू कितना होगा दोस्तों वो लिख दो, आर वन का वैल्यू, आर वन कितना है सेवन का स्क्वायर, एच वन कितना है दोस्तों टेन है। कैलकुलेशन ये सब मेरे से सीखो आप, कैसे मैं सीख कर रहा हूँ। वन बाय थ्री ऐसे ही लिखो, ये पाई तो कैंसिल हो गया। आर स्क्वायर कितना है दोस्तों थ्री पॉइंट फाइव का स्क्वायर है, और एच कितना है दोस्तों टेन का, सॉरी टेन ही है। अब अगर मैं देखो इसे सॉल्व कर रहा हूँ, और सॉल्व मैं कैसे कर रहा हूँ, मुझे चेक करना है कि कितने जग्स उस सिलेंड्रिकल पॉट में वाटर होल्ड होगा। ये देखो ये टेन टेन कैंसिल हो गया। अब फाइनली ये सेवन का स्क्वायर कितना होगा, सेवन का स्क्वायर हम फोर्टी नाइन लिखेंगे, और ये देखो ये थ्री यहाँ नीचे है, ऊपर चले जाएगा, तो ये थ्री ऊपर गया तो मल्टीप्लाई हुआ, नीचे क्या बचा three point five multiply by three point five.
अब यहाँ पे हमने ये भी लिख दिया। अब ये लिखने के बाद अब आपको क्या करना है, पहले सबसे पहले आप क्या करो, ये जो आपका पॉइंट्स है उसको हटाने की कोशिश करो। कैसे हम पॉइंट्स को हटाएंगे, तो ये देखो थ्री है इंटू फोर्टी नाइन है, यहाँ पे थ्री पॉइंट फाइव है, यहाँ पे भी three point five है, multiply by hundred and multiply by hundred. क्यों हंड्रेड हंड्रेड लिया मैंने, क्योंकि पॉइंट के बाद यहाँ पे one number one number two numbers थे, इसलिए हमने हंड्रेड लिया। तो कभी भी अगर पॉइंट को हटाना है और ऊपर नीचे हंड्रेड से इसलिए मल्टीप्लाई किया, पॉइंट के बाद अगर समझो एक ही नंबर होते तो ऊपर नीचे टेन से मल्टीप्लाई करता। तो यहाँ पे ये क्या हो गया, three multiply by forty nine multiply by hundred. देखो यहाँ पे पॉइंट है, यहाँ पे पॉइंट है, ये हंड्रेड गायब हो जाएगा, तो यहाँ पे डायरेक्ट क्या आएगा thirty five multiply by thirty five. अब अगर चाहते हो आप, अगर ये दोनों को फाइव के टेबल से करते हो तो फाइव से डिवाइड करेंगे तो ये ट्वेंटी आएगा, और ये अगर फाइव से करेंगे तो सेवन आएगा। समझ में आ रहा है? फिर से अगर मैं फाइव से कर रहा हूँ ये दोनों को, तो फाइव से ये फोर आएगा और ये फाइव से फिर से कितना आएगा, सेवन आएगा। अब यहाँ पे ये देखो सेवन से इसको डिवाइड करूंगा तो सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, फिर से ये सेवन सेवन कैंसिल। ये थोड़ा सा मेरा वीडियो फिर से पीछे देख के देख लेना कैलकुलेशन। एंड फाइनली यहाँ पे थ्री बचा और फोर बचा, थ्री फोर जा ट्वेल्व, तो ट्वेल्व जग्स जो वाटर है वो इसके अंदर क्या होगा, होल्ड होगा। तो इस तरह से अगर कोई भी टैबलेट के क्वेश्चन एक आपके बुक में है तो पहले आप चेक करो कि दोनों फिगर को चेक करना है और वॉल्यूम से डिवाइड करना है। जो बड़ा रहेगा उसका वॉल्यूम अपन लेंगे पहले और फिर नीचे जो छोटा रहेगा उसका वॉल्यूम लेंगे। तो इसलिए जस्ट और फिगर कैसा है तो वॉल्यूम वाले इस टाइप का कोई भी क्वेश्चन आएगा तो आपको अच्छे से सॉल्व करना है। चलो चलते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। दोस्तों देखो इस टाइप के क्वेश्चन मैं आपको करा दे रहा हूँ, ये भी क्वेश्चन अच्छा क्वेश्चन है। अगर इस हमें क्या बोला, total surface area of toy, ये जो टॉय, ये जो खिलौना दिया है इसका टोटल सरफेस एरिया निकालना है। तो सबसे पहले इसके अंदर आप चेक करो कि कितने फिगर्स हैं। तो अगर आप देखोगे तो इसके अंदर सबसे पहला हमें दिखाई दे रहा है हेमिस्फीयर। हेमिस्फीयर वैसे तो बुक में लिखा हुआ है फिगर, पर हमें हेमिस्फीयर यहाँ पे दिखाई दे रहा है। देखो ये वाला जो पार्ट है हेमिस्फीयर है। देन हमें दूसरा पार्ट जो दिखाई दे रहा है वो क्या दिखाई दे रहा है, सिलेंडर। देन अगर मैं तीसरे पार्ट की बात करूं तो मुझे क्या दिखाई दे रहा है, कोन। तो सबसे पहले ये, अब मुझे क्या करना है, इसका टोटल सरफेस एरिया निकालना है। ये अभी मेरे वीडियो में कुछ चीजें बता रहा हूं, ध्यान से समझ लो। कभी भी अगर टोटल सरफेस एरिया आया ऐसे फिगर्स का, कोई भी फिगर्स का, तो समझ जाना कर्व सरफेस एरिया निकालना है। टोटल सरफेस एरिया मतलब देखो ये कर्व वाला पार्ट, इसका बस कर्व वाला ही पार्ट लिया, यहाँ पे भी बस कर्व वाला ही पार्ट लिया, अंदर के सर्कल को हाइड हो जाता है, सर्कल ये जो अंदर का है ना तो ये हाइड हो जाता है, इसको हम नहीं लेते। देन ये वाला ही पार्ट हमने लिया, तो कर्व वाला ही पार्ट लेते हैं, तो इसलिए इसका हमें कर्व सरफेस एरिया लेना है। तुम्हें कुछ नहीं सोचना है, तुम्हें बस ये सोचना है कि कभी भी अगर इस टाइप का क्वेश्चन आया, total surface area of toy ऐसा कुछ भी आया, कोई भी फिगर दिया रहा, हो सकता है कि कोई ऐसा फिगर हो, कुछ भी हो, तो समझ जाना कि हमें क्या निकालना है, कर्व सरफेस एरिया। अब curve surface area of hemisphere का फॉर्मूला आपको याद है, टू पाई आर स्क्वायर, इसका फॉर्मूला याद है, pi two pi R H इसका याद है, पाई आर एल। तो सबसे पहले गिवन डेटा जो जो है, देखो हेमिस्फीयर का हमें बस रेडियस चाहिए, तो हेमिस्फीयर का ये वाला जो पार्ट है सर्कल, ये वाला सर्कल दोनों सेम है, तो यहाँ पे रेडियस हमें दिया है थ्री, थ्री सेंटीमीटर, तो यहाँ पे भी कितना होगा थ्री सेंटीमीटर, तो इसका जो रेडियस है वो कितना होगा थ्री सेंटीमीटर। सिलेंडर का रेडियस कितना आएगा three centimetre and height of the cylinder कितना आएगा फोर्टी सेंटीमीटर। देन कोन का अगर मैं बात करूं, कोन, कोन का जो रेडियस है वो कितना आएगा थ्री सेंटीमीटर, और कोन का जो हाइट है, एक्चुअली हमें फॉर्मूला बस पाई आर एल चाहिए, तो हाइट तो चाहिए नहीं, फिर भी मैं लिख दे रहा हूँ। हाइट जो है कोन का वो देखो ये वाला पार्ट है, तो फोर सेंटीमीटर, हाइट कितना है फोर सेंटीमीटर। एक फॉर्मूला मैंने आपको पीछे बताया नहीं, यहाँ पे बता दे रहा हूँ। कोन में कभी भी स्लैंट हाइट निकालना है तो उसका फॉर्मूला है under root of H square plus R square. बहुत सारे लोग इसे R square plus H square लिखते हैं, दोनों का मतलब सेम है। तो L equal to under root of H कितना है हमारा फोर स्क्वायर और ये कितना है थ्री स्क्वायर, तो फाइनली क्या आएगा सिक्सटीन प्लस नाइन, फाइनली क्या होगा ट्वेंटी फाइव, और ट्वेंटी फाइव मतलब क्या फाइव सेंटीमीटर। तो एच भी अपने, एल भी अपने को मिल गया फाइव। अब बस क्या करो, तीनों का क्रॉस सरफेस एरिया निकालो और प्लस कर दो। जैसे यहाँ पे देखो मैं निकाल रहा हूँ total surface area of toy, total surface area of toy क्या आएगा पहला क्रॉस सरफेस एरिया ऑफ, मैं शॉर्ट फॉर्म में लिख रहा हूँ, of hemisphere, hemisphere plus cross surface area of cylinder, दूसरा क्या है सिलेंडर है, एंड तीसरा plus cross surface area of cone. अब देखो बहुत इजी, हम इसे सॉल्व भी करेंगे। इस टाइप के क्वेश्चन को बच्चे देख के बहुत डर जाते हैं। देखो cross surface area of cylinder, hemisphere क्या आएगा two pi R square, formula याद होना चाहिए इसलिए मैंने याद करा है, plus cross surface area of cylinder two pi R H और plus cross surface area of cone pi R L. बस अभी आप क्या करो, तीनों के वैल्यूज को लिखो। आप चाहोगे तो अलग अलग भी सॉल्व कर सकते हो, पर मैं तीनों साथ में सॉल्व कर रहा हूँ। Two into pi into R square three, three का स्क्वायर प्लस टू इंटू पाई ऐसे ही रखो, पाई बाद में अपन कॉमन ले लेंगे। आर क्या आएगा R three multiply by H कितना है forty, then pi multiply by R three और एल कितना आया फाइव। अब देखो मैं कैसे सॉल्व कर रहा हूँ, देखो ये टू है, थ्री का स्क्वायर कितना होगा, मैं डायरेक्ट कर रहा हूँ कि वन शॉट वीडियो ज्यादा लंबा नहीं जाना चाहिए। थ्री का स्क्वायर कितना होगा नाइन, नाइन टू जा एटीन पाई। ये कितना होगा देखो थ्री टू जा, देखो ये थ्री फोर जा ट्वेल्व, ट्वेल्व टू जा ट्वेंटी फोर और साथ में एक जीरो है, जीरो लिख दो। या तो ऐसे भी कर सकते हो, थ्री टू जा सिक्स, सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर और साथ में एक पाई लगा दो। ये फास्ट कैलकुलेशन करने का तरीका देखो, यही सब मैंने कितना फास्ट सॉल्व किया। थ्री फाइव जा फिफ्टीन और साथ में पाई। देन फाइनली अब क्या करो, सबको प्लस कर दो, ये पूरे को प्लस कर दो। देखो 240 प्लस 15 एंड प्लस 18, ये पीछे से लिखते हैं, नहीं तो बहुत सारे बच्चे आगे से लिख के गलत करेंगे। ये वन कैरी, देन थ्री और फोर सेवन, टू सेवेंटी थ्री, तो क्या आया two seventy three pi area word है, यहाँ पे देखो एरिया लिखा है तो क्या आएगा सेंटीमीटर स्क्वायर। क्वेश्चन सेंटीमीटर में है तो सेंटीमीटर स्क्वायर। आप चाहोगे तो यहाँ पे इसके बाद एक और स्टेप फॉलो कर सकते हो, अगर किसी को करना है तो ऐसा भी कर सकते हो, 273 मल्टीप्लाई बाय 3.14, ये दोनों को मल्टीप्लाई कर दो और देन उसका प्रॉपर आंसर लिख सकते हो। बहुत ईजी है, 273 को 314 से मल्टीप्लाई कर दो एंड देन उसके बाद दो नंबर का पॉइंट लगा दो, आंसर लिख सकते हो। ऐसा भी रख सकते हो या यहाँ तक भी आंसर चलेगा, समझा। अब आगे चलते हैं नेक्स्ट इसी टाइप के क्वेश्चंस के लिए। देखो यहाँ पे ऐसा फिगर दिया है, volume and surface area of the toy हमें पता करना है। तो वॉल्यूम तो बताओ, इसमें दो फिगर है, एक कोन है और एक हेमिस्फीयर है। तो वॉल्यूम ऑफ कोन पहले निकाल लो एंड वॉल्यूम ऑफ हेमिस्फीयर निकाल लो, दोनों को प्लस कर दो तो वॉल्यूम आ गया। एंड देन इसके बाद सरफेस एरिया निकालना है, तो सरफेस एरिया मतलब कर्व सरफेस एरिया की बात की है, तो कर्व सरफेस एरिया ऑफ आप क्या निकालोगे, curve surface area of cone and curve surface area of hemisphere, दोनों को प्लस कर दो। तो ये क्वेश्चन तो आप इजीली सॉल्व कर लोगे। देखो ये दिया है क्वेश्चन और यहाँ पे आपको शायद, यहाँ पे आपको इस क्वेश्चन में उन्होंने शायद क्या पूछा था, रुको मैंने क्वेश्चन पूरा नहीं लिखा है। इन्होंने इस क्वेश्चन में सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम पूछा था, surface area area and volume पूछा था, सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम पूछा था। आप आराम से निकाल सकते हो, आपके पास देखो पूरा का पूरा डायमीटर है 42, तो आर कितना होगा बताओ, आर कितना होगा 21 सेंटीमीटर। अब सरफेस एरिया का फॉर्मूला आपको पता है, 4 पाई आर स्क्वायर, स्पीयर है ना ये, और अगर वॉल्यूम, इसलिए मैंने आपको डायग्राम के साथ बताया कि आपको समझ में आया। वॉल्यूम का फॉर्मूला भी आपको याद है, 4 upon three pi R cube, बस दोनों फॉर्मूले में पुट करो आपका आंसर आ जाएगा। कितना सिंपल है। अब चलो आगे चलते हैं, अराउंड 27 मिनट का वीडियो हो गया कि फर्स्ट एक्सरसाइज बहुत लेंथी था। अब देखो ये है, a cylindrical glass contain water, a metal sphere of diameter 2 centimetre. देखो एक ग्लास है, इसके अंदर वाटर है और इसके अंदर एक स्पीयर डाल दिया गया है, मेटल का है और उसका डायमीटर कितना है 2 सेंटीमीटर। तो यहाँ पे देखो मैं लिख रहा हूँ स्पीयर Diameter which is equal to two centimetre, पर अपने को रेडियस चाहिए रहता है, तो रेडियस क्या होगा, डी बाई टू, तो हमारा क्या होगा वन सेंटीमीटर। मतलब मैंने डायरेक्ट लिख दिया, डायमीटर कितना है टू है, टू को टू से डिवाइड करेंगे तो वन सेंटीमीटर अपना रेडियस आ गया। अब यहाँ पे क्या बोला कि इसके अंदर एक स्पीयर डाल दिया है and volume of the water अपने को पता करना है। अब तुमने एक एक्सपेरिमेंट पढ़ा होगा छोटी क्लास में, जब आप उन किसी भी स्पीयर को अगर अंदर डालते हैं तो पानी थोड़ा सा ऊपर आता है। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले लिखेंगे कि अगर मैं इसके अंदर पानी कितना है मुझे पता कैसे चलेगा, अगर मैं ये पूरे पानी का volume of water with sphere in it, मतलब स्पीयर के साथ अगर मैं उसका वॉल्यूम निकालूं और उसके बाद वॉल्यूम ऑफ स्पीयर को उसमें से माइनस कर दूं तो मुझे volume of water in glass पता चल जाएगा। तो देखो मैं यहाँ पे फॉर्मूला कैसे लूंगा, volume of water in the glass, मतलब ग्लास के अंदर कितना वाटर का वॉल्यूम है, यही पूछा ना, volume of the water, volume of water in the glass कैसे निकालेंगे। पहले मैं क्या करूंगा, volume of water with sphere in it, मतलब उसके अंदर स्पीयर के साथ वॉल्यूम कितना होगा वो पता करूंगा। तो देखो लिख रहा हूं volume of water with sphere in it. किसी के भी अगर आप लेक्चर्स को देखोगे तो इतना डीप में लेक्चर्स नहीं बनाया रहेगा, वन शॉट वीडियो में ये सब कवर कराएंगे, बस वो एक टाइप का सम बोलेंगे हो गया, फर्स्ट एक्सरसाइज सेकंड पे आते हैं। बट मेरे लेक्चर्स में मैं चाहता हूँ कि मेरा वीडियो देख के कोई बच्चा आराम से 40 आउट ऑफ 40 स्कोर करे, इसलिए हर एक टाइप के सम कवर है। अब आपको बाकी कुछ देखने की जरूरत नहीं है। अब आपने स्पीयर के साथ इसका वॉल्यूम निकाला, अब बस उसमें से आप क्या करोगे, वॉल्यूम ऑफ स्पीयर को बस माइनस कर दो, वॉल्यूम ऑफ स्पीयर। अब वॉल्यूम ऑफ स्पीयर का सब डेटा तो आ गया, और सिलेंडर के लिए ये देखो ये सिलेंड्रिकल शेप में दिख रहा है ना, तो ये एक्चुअली सिलेंडर है, ग्लास सिलेंड्रिकल टाइप में, तो उसका अगर हाइट देखेंगे तो कितना है थर्टी सेंटीमीटर, और उसका रेडियस अगर हम देखेंगे, रेडियस जो है वो diameter divide by two, diameter अपने को पूरा डायमीटर फोर्टीन पता है, फोर्टीन डिवाइड बाय टू मतलब सेवन सेंटीमीटर। तो आप क्या करोगे, volume of water with sphere in it, मतलब वॉल्यूम ऑफ वाटर निकाला मतलब ग्लास का, ग्लास सिलेंडर है तो सिलेंडर का फॉर्मूला क्या आता है, पाई आर स्क्वायर एच, और उसमें से आपको स्पीयर वाला माइनस करना है, तो क्या आएगा स्पीयर का four upon three pi r cube volume का। अब देखो दोनों में आर आर सेम हो रहा है, तो मैं क्या कर रहा हूँ इसको वन ले ले रहा हूँ, तो यहाँ पे ये वन हो गया, अब कोई दिक्कत नहीं है। अब बस क्या करो आप यहाँ पे वैल्यूज लिखो और आराम से आपके आंसर आएंगे। देखो पाई ऐसे ही है, आर का वैल्यू कितना है दोस्तों, आर का वैल्यू सेवन है, into seven square into H का वैल्यू कितना है दोस्तों, एच का वैल्यू थर्टी है, इंटू थर्टी Minus four upon three pi ऐसी रख रहा हूं मैं, ये सब टाइप के क्वेश्चन में प्लस माइनस वाले में पाई ऐसी रखो, पाई कॉमन ले लेना। आर वन क्यूब याद है आपको, अपना आर वन क्यूब क्या था, वन था। देखो आर वन कितना अपना वन, तो यहाँ पे आर वन मेरा कितना हो गया वन, तो ये क्या हो जाएगा दोस्तों, pi forty nine into thirty four by three into pi. अब मैं क्या करूँगा, फोर्टी नाइन को थर्टी थ्री से मल्टीप्लाई करूँगा, थ्री नाइन ज़ा ट्वेंटी सेवन का सेवन, टू कैरी, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व थर्टीन फोर्टीन, वन फोर्टी सेवन। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, वन फोर्टी सेवन जीरो पाई, क्योंकि एक जीरो भी है ना, minus four by three pi. अब बस आप क्या करो, क्रॉस मल्टीप्लाई करो, ये देखो ये वाला पार्ट थ्री से मल्टीप्लाई कर दो, इसको आप थ्री से मल्टीप्लाई कर दो, सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, टू कैरी, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व और टू फोर्टीन, वन कैरी, थ्री वन ज़ा थ्री और one four, I think four four one और साथ में एक जीरो आएगा, pi minus four pi upon three. एक बार आप कैलकुलेशन कर लेना, वन फोर सेवन को थ्री से मल्टीप्लाई करो, देखो फोर फोर वन आ रहा है कि नहीं आ रहा, देख लेना। देन इसके बाद four four one zero minus four कर दो, माइनस फोर, देखो आंसर कितना आ रहा है, टेन माइनस फोर कितना होगा, सिक्स। सब कुछ कैलकुलेशन के साथ सिखा रहा हूँ, वन शॉट वीडियो है फिर भी कोई ये वन शॉट वीडियो की तरह नहीं है। अपने दोस्तों तक प्लीज यार इसको शेयर करो, ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसको देखें, नीचे प्यारे प्यारे कमेंट करें तो हमें एक हौसला मिलेगा। देन इसके बाद देखो यहाँ पे वन इसको चले गया तो यहाँ पे नाइन बचेगा, तो यहाँ पे नाइन आएगा, और यहाँ पे हाँ नाइन आएगा यहाँ पे। देन यहाँ सुनो, अभी ये वन इसको दे दिया तो वन देने के बाद ये टेन में से यहाँ पे टेन हो गया, अब टेन में से यहाँ पे फोर गया तो कितना आया, सिक्स आया। पर अभी वन इसको दे दिया तो यहाँ पे कुछ नहीं तो जीरो है, और यहाँ पे यहाँ पे अगर समझो जीरो है तो आप नीचे कोई नंबर नहीं है तो जीरो का जीरो ही रहेगा। देन इसके बाद ये फोर है और यहाँ पे भी क्या आएगा फोर, तो आंसर क्या आएगा फोर फोर जीरो सिक्स। तो फाइनली आंसर आएगा four four zero six pi divide by three. अब आप क्या करोगे, फोर फोर जीरो सिक्स को थ्री से डिवाइड कर दो, थ्री से फोर फोर जीरो सिक्स को डिवाइड करो, थ्री वन जा थ्री, थ्री फोर जा ट्वेल्व, देन थ्री सिक्स जा एटीन। देखो कैलकुलेशन सब आपके ऊपर डिपेंड करता है। थ्री एट जा, थोड़ा सा ऊपर कर दो, ट्वेंटी फोर, देन यहाँ पे टू आया, फिर अगर मैं इसको जीरो लेता हूँ तो थ्री, यहाँ पे जीरो लूंगा तो पॉइंट दूंगा, थ्री सिक्स जा एटीन, फिर से टू आएगा, फिर से थ्री सिक्स जा तो सिक्स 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 आते ही रहेगा। तो फाइनली यहाँ पे हमारा जो आंसर है वो क्या है, one four six eight point six six six. तो फाइनली बहुत लोग इसको सिक्स सेवन भी लिखते हैं, हम ऐसे भी रख सकते हैं। तो one four six eight point six, हाँ ये क्या था, वॉल्यूम था, तो इसलिए यहाँ पे क्या है, सेंटीमीटर क्यूब। तो फाइनली दोस्तों इस टाइप के क्वेश्चंस मुझे ऐसा लगता है कि मैंने बहुत ही अच्छे से कवर कर लिया। अब चलते हैं अपने नेक्स्ट एक्सरसाइज के ऊपर। नेक्स्ट एक्सरसाइज में हमें एक क्वेश्चन का अच्छे से प्रैक्टिस करना है, then third exercise, then fourth exercise. First exercise मैंने जोरदार तरीके से अराउंड थर्टी फाइव मिनट्स में कवर कराया, अब इसके आगे ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। कोशिश करेंगे कि एक से डेढ़ घंटे में हम लेक्चर्स को कवर कर ले। चलते हैं अभी नेक्स्ट पार्ट की ओर। अगर आप नेक्स्ट पार्ट देखोगे तो यहाँ पे देखो फ्रस्टम का ये क्वेश्चन है। फ्रस्टम मतलब क्या होगा, जो हमारा कोन वाला पार्ट है ना कोन का, उसी को मैंने ऊपर से क्या किया, कट कर दिया। आपने आइसक्रीम, अगर अमूल का आइसक्रीम खाया होगा, ट्वेंटी फाइव रुपीज़ का जो कोन आता है, मालूम नहीं महंगा हो गया कि नहीं, मुझे नहीं पता है। तो अगर उस कोन को अगर तुम देखोगे तो यहाँ पे वो चॉकलेट रहता है, चॉकलेट का लेयर रहता है। तो हम हमेशा वो वाला पार्ट अपना कट हो जाता है और आप नीचे से भी ऐसे खा लेते हैं और बाद में अपना ऐसा फ्रस्टम की तरह बनता है। तो बहुत ही ईजी है, इसमें दो दो रेडियस होंगे, एक आर वन और आर टू और एच। अब देखो इसको, इसे हर फॉर्मूले को कैसे याद रखना है। अगर आपको इसका फॉर्मूला याद हो गया ना तो इस टाइप का कोई भी क्वेश्चन आएगा तो आप इजीली सॉल्व कर लोगे। देखो यहाँ पे एल है, एल का जैसे वहां पे फॉर्मूला क्या था, L equal to under root of H square plus R square, याद है कोन का। तो बस यहाँ पे आपको क्या करना है, एच स्क्वायर प्लस ये जो आर है ना, बड़े आर में से छोटे आर को माइनस कर दो, तो मतलब बड़ा आर मतलब R one minus R two, हो गया फॉर्मूला याद। क्लैप करो ऐसे, इतना इजी है पूरा फॉर्मूला। देखो मैं कोई भी अगर आप वीडियो देखोगे ना, लोग फॉर्मूला पहले से ही लिख देते हैं। जब पढ़ाने वाले टीचर को ही फॉर्मूला नहीं याद है तो आपको क्या पढ़ा रहा है बताओ। मुझे खुद फॉर्मूला नहीं पता है और मैं कैसे ट्रिक से याद करूं, आपको ही वैसे याद रखना है। सर ने याद करा दिया, वही वाला कोन वाला फॉर्मूला है, बस सर ने बोला इसमें से इसको माइनस कर दो, हो गया याद। देखो curve surface area, curve surface area का फॉर्मूला वहां पे क्या था, पाई आर एल, याद है कहां पे कोन का, तो यहाँ पे पाई एल तो सेम लिखो, आर की जगह पे चेंज हो जाएगा, आर की जगह पे ये दोनों को बस वहां पे माइनस किया, यहाँ पे प्लस कर दो, यहाँ पे क्या आएगा R one plus R two, हो गया। देन इसके बाद टोटल सरफेस एरिया में आओगे तो आप उन सबसे पहले कर्व का फॉर्मूला लिख दो, यहाँ पे pi L R one plus R two plus ऊपर एक सर्कल है या अब नीचे एक सर्कल है, नीचे सर्कल का एरिया का क्या आता है पाई आर स्क्वायर, तो पाई आर वन स्क्वायर, ऊपर एक सर्कल है तो उसका क्या आएगा पाई आर टू स्क्वायर, हो गया। देन इसके बाद volume of frustum, volume of frustum का अगर फॉर्मूला देखोगे तो वॉल्यूम ऑफ कोन का फॉर्मूला क्या था, one upon three pi R square H.
pi r square h, ये था। सेम फॉर्मूला देखो, one upon three, one upon three pi और यहाँ पे एच। ये जो आर स्क्वायर है ना, इसको आप कैसे लिखोगे पता है? सभी को स्क्वायर फॉर्म में लिखो। देखो पहले आर वन का स्क्वायर लिखो, फिर are to का स्क्वायर लिखो, फिर ये दोनों को मल्टीप्लाई कर दो। ये देखो R one multiply by R two, done. पूरे के पूरे फॉर्मूलेस आपको याद हो गए। अगर इस टाइप का कोई भी क्वेश्चन आता है, बोलेंगे कि find the curve surface area of frustum, find the total surface area of frustum, तो याद रखना उसमें दो रेडियस दिया होगा। कभी भी अगर दो रेडियस दिया है तो समझ जाना कि ये फ्रस्टम का क्वेश्चन है और वहां पे लिखा भी होगा फ्रस्टम, तो उस तरह से आपको क्वेश्चन सॉल्व करना है। बस बड़े वाले को आप आर वन ले लो, छोटे वाले को are to ले लो और क्वेश्चन हम सॉल्व करेंगे। चलो अब इस, इस टाइप के एक क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, फिर आगे चलते हैं। तो दोस्तों देखो यहाँ पे, अगर यहाँ पे आप देखोगे तो रेडियस ऑफ, देखो मैं पूरा गिवन डेटा लिख दूंगा, ये सम को आपको सॉल्व करना है। Radius of two circular end of frustum, देखो यहाँ पे मेंशन है, सर ने फॉर्मूला याद करा दिया, अब आराम से सॉल्व कर सकते हो। रेडियस दिया है are 14 centimetre, are 14 centimetre and 7 centimetre. तो मैंने बोला है कि इस टाइप के क्वेश्चन में आपको आर वन लेना है और are to लेना है, दो रेडियस है। आर वन किसको लोगे, ग्रेटर वाले को 14 सेंटीमीटर, और are to क्या है, स्मॉलर 7 सेंटीमीटर। ये काम आपका कर दिया। The height of the bucket is 30 centimetre, yes height is also 30 centimetre. How many litres of water, how many litres of water मतलब वॉल्यूम निकालना है, and it can be hold 1 litre equal to तुम्हें दिया है यहाँ पे। देखो यहाँ पे तुम्हें डायरेक्ट क्या करना है, वॉल्यूम ऑफ फ्रस्टम निकालना है। वॉल्यूम ऑफ फ्रस्टम का तुम्हें फॉर्मूला याद है जो मैंने इसके पहले लिखा के दिया है, देखो वन अपॉन थ्री समथिंग लिखा के दिया है। ये पूरा का पूरा तुम्हें फॉर्मूला याद है, पूरा का पूरा फॉर्मूला यहाँ पे लिखो। पूरा का पूरा फॉर्मूला लिखने के बाद इसको पूरा सॉल्व कर दो। आप सॉल्व तो कर सकते हो, देखो यहाँ पे इजीली बस आर वन स्क्वायर है, are to square है, R one into R two है, ये पूरे के पूरे वैल्यूज यहाँ पे लिखो। और यहाँ पे अगर उन्होंने बोला है पाई का कुछ वैल्यू नहीं बोला है तो ट्वेंटी टू बाय सेवन ले लेना। एंड then इसके बाद, then इसके बाद यहाँ पे आपको क्या करना है, then इसके बाद यहाँ पे आपको ये पूरा का पूरा, तो यहाँ पे जो भी आपका आंसर आएगा, सपोज जो भी है यहाँ पे आपका आंसर आएगा वो रहेगा सेंटीमीटर क्यूब में, क्योंकि आपने जो आंसर निकाला है वो वॉल्यूम है। आपको आंसर किसमें चाहिए, लीटर में। तो आप क्या करोगे, जो भी आंसर आया उसको 1000 से डिवाइड कर दोगे, तुरंत ये किसके अंदर कन्वर्ट हो जाएगा, लीटर्स में। तो आपने पूरा का पूरा यहाँ पे सिस्टमेटिक चीजों को क्या कर दो, यहाँ पे पूरा का पूरा वॉल्यूम वाला फॉर्मूला अप्लाई कर दो, वॉल्यूम हो गया, सेंटीमीटर क्यूब में आंसर आया, उसको 1000 से डिवाइड कर दो लीटर। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि आपको फ्रस्टम टाइप के क्वेश्चंस भी क्या हो गए, समझ में आए। तो फ्रस्टम का कोई भी क्वेश्चन आया तो फ्रस्ट्रेट नहीं होना है, आराम से चीजों को सॉल्व करना है, समझा। और बाकी तो मैं तुमसे बात जल्द ही करने वाला हूँ। चलो अभी आगे चलते हैं। थर्ड वाले एक्सरसाइज में बहुत सारी चीजें बहुत सिंपल तरीके से, पहले मैं थोड़े क्वेश्चंस लिख लूं, आ, क्योंकि क्वेश्चन इसके आगे लिखा नहीं है, तो क्वेश्चन लिख लेता हूँ, फिर थर्ड वाला एक्सरसाइज भी जोरदार तरीके से चालू करेंगे। कुछ भी बहुत सिंपल है, बस जल्दी जल्दी लोगों तक शेयर करो, बस चलना चाहिए एक ही Giri Tutorials. तो दोस्तों अब हम नेक्स्ट टाइप के क्वेश्चन को कवर करेंगे। नेक्स्ट टाइप का मैंने पूरे के पूरे क्वेश्चन सिस्टमेटिक लिख दिए हैं। अब इस क्वेश्चन को भी हम क्या करेंगे, सिस्टमेटिक तरीके से कवर करेंगे। अगर आप देखोगे तो मैंने यहाँ पे क्वेश्चन सब लिख दिया है। नेक्स्ट जो एक्सरसाइज है, हमने हम अप टू 7.2 एक्सरसाइज तक पहुंच गए। थर्ड एक्सरसाइज में बस तीन फॉर्मूले आपको याद रखना और फॉर्मूले को याद करवाने की जिम्मेदारी मेरी है। एक आपको क्या याद रखना है, एरिया ऑफ सेक्टर, और दूसरा फॉर्मूला आपको याद रखना है एरिया ऑफ सेक्टर के बाद दूसरा फॉर्मूला आपको याद रखना है length of an arc, length of an arc, और दूसरा आपको area of sector. Area of sector का फॉर्मूला दोस्तों बहुत इजी है, theta upon 360 into pi r square, याद रखना theta upon 360 into area of circle pi r square. यहां पे क्या होगा, थीटा अपॉन 360 इंटू यहाँ पे क्या आएगा आपका थीटा अपॉन 360 आपने लिया तो यहाँ पे पाई आर स्क्वायर है तो यहाँ पे क्या आएगा टू पाई आर, याद रखना यहाँ सरकमफरेंस वाला फॉर्मूला आएगा टू पाई आर और यहाँ पे क्या पाई आर स्क्वायर. प्लीज ये दोनों फॉर्मूले को दिमाग में बिठा लो, ये दोनों फॉर्मूले से रिलेटेड ये पूरा का पूरा एक्सरसाइज है। Then इसके बाद एरिया ऑफ सेक्टर में एक और फॉर्मूला है, area of sector equal to R by two, R by two मतलब रेडियस को हाफ करो और इंटू एल, एल मतलब length of an arc, R by two into L. अब सुनो यहाँ पे ये तीन फॉर्मूले आपके सामने दिख रहे होंगे, ये तीनों फॉर्मूले से ये पूरा का पूरा थर्ड एक्सरसाइज आपको सॉल्व करना है, इसके अलावा कुछ भी अलग से आएगा नहीं। और एक आपको याद होना चाहिए area of circle, area of circle का फॉर्मूला क्या होता है, पाई आर स्क्वायर, मैंने पहले ही याद करा दिया है। Area of sector theta upon 360 into pi r square. जब भी अगर आपको थीटा दिया होगा और बोला होगा एरिया ऑफ सेक्टर निकालो तो आपको ये वाला फॉर्मूला यूज करना है। जब भी अगर आपको एरिया ऑफ सेक्टर निकालने के लिए पूछा होगा पर आपको लेंथ ऑफ एन आर्क दिया होगा, थीटा दिया ही नहीं होगा, और अगर आपको लेंथ ऑफ एन आर्क और एरिया ऑफ सेक्टर पूछा होगा और थीटा नहीं दिया है तो इस फॉर्मूले पे गौर करना, क्योंकि इस फॉर्मूले से रिलेटेड, ये तीनों फॉर्मूले से रिलेटेड एक फॉर्मूला आपके बोर्ड एग्जाम्स में आने वाला है, तो प्लीज यार याद कर लो। ये देखो ये पाई आर स्क्वायर है और एक है टू पाई आर. अब इससे रिलेटेड अपन क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। अब देखो यहाँ पे तीनों फॉर्मूले से रिलेटेड मैं तीन क्वेश्चन अलग अलग सॉल्व कराऊंगा, देन इसके बाद ब्रीफ क्वेश्चन भी इससे रिलेटेड क्या आएगा सॉल्व कराऊंगा। अराउंड हमारा वीडियो जो है 43 मिनट्स तक पहुंच गया, कोई टेंशन की बात नहीं है। Radius of circle is 10 centimetre, मतलब अपने को आर पता है, कितना पता है 10 centimetre. Measure of an arc is 54 degree, तो अपने को पता चल गया यहाँ पे अपना थीटा भी कितना है 54 degree. And find the area of sector, देखो मिला है एरिया ऑफ सेक्टर, अपने को निकालना है, क्या निकालना है, area of, area of sector. अब देखो एरिया ऑफ सेक्टर का अपने पास दो फॉर्मूला है, पर इस फॉर्मूले में थीटा दिया है इसलिए अपन कौन सा वाला फॉर्मूला यूज करेंगे, ये वाला, ये वाला नहीं यूज करेंगे, ये वाला यूज करेंगे। बस आपको फॉर्मूला याद है, आप तुरंत यहाँ पे लिख दो एरिया ऑफ Sector which is equal to theta upon 360 multiply by pi r square. Theta कितना है दोस्तों? 54 है and upon 360 multiply by pi का वैल्यू उन्होंने आई थिंक दिया है क्वेश्चन में 3.14 लेना है into r square. R square कितना आएगा दोस्तों? 10 का स्क्वायर। तो फाइनली ये क्या हो जाएगा? 54 upon 360 multiply by 314 multiply by 100। अब देखो मैं पॉइंट हटाने के लिए मैं हमेशा बोलता था कि ऊपर नीचे 100 से मल्टीप्लाई करो, बट यहाँ पे तुम्हारे पास 100 ऑलरेडी है तो ये पॉइंट्स हट जाएंगे। और ये देखो ये दोनों अगर तुम ध्यान से देखोगे तो 18 के टेबल में आता है, अगर इसको 18 का टेबल नहीं आता होगा 9 का आता होगा तो भी चलेगा। 9 4 जा 9 6 जा। देन इसके बाद और अगर किसी को 18 का टेबल आता होगा तो देखो मैं 18 के हिसाब से भी कर सकता हूँ, 18 2 जा 18 3 जा, फटाक से होता है। देन इसके बाद देखो ये थ्री बाई टू है, ये 314 क्योंकि ये पॉइंट के दो नंबर थे, ये, ये 0 2 लेके पॉइंट को चले गया तो डायरेक्ट ये है। देन इसको इससे डिवाइड करोगे तो आई थिंक 157 आएगा एंड 157 को देख लो एक बार डिवाइड भी कर ले रहे 2 से, एंड सॉरी यहाँ पे एक ज़ीरो बचा है, साथ में एक ज़ीरो भी है, तो अगर मैं इसको 2 से डिवाइड करूँगा तो ये 10 होगा और इसको 2 से डिवाइड करेंगे तो 157 होगा। चेक करते हैं 2 से डिवाइड करके, तो 2 वन ज़ा टू, देन टू फाइव ज़ा टेन, देखो ये सब सिखा रहा हूँ, देन टू वन थ्री वन फोर है ना, हाँ यहाँ पे 1 है, टू सेवन ज़ा फोर्टीन, तो फाइनली 157 आया। देखो मैंने क्या किया, मैं ये जीरो लिखा नहीं था, इसको 2 से डिवाइड करूंगा तो 10 आएगा, पहले मैंने जीरो नहीं लिखा इसलिए मुझ मैंने वहाँ पे 2 कर दिया था, पर जीरो लिखा तो फिर यहाँ पे 10 आया, यहाँ पे 157 आया, इसका हाफ किया। अब देखो ऊपर वाले नंबर को मल्टीप्लाई कर दो, 3 मल्टीप्लाई बाय 157 डिवाइड बाय 10। अब 157 को 3 से मल्टीप्लाई कर लो, 157 मल्टीप्लाई बाय 3। अगर 157 को अगर आप 3 से मल्टीप्लाई करते हो तो यहाँ पे सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन और टू सेवनटीन, देन थ्री वन ज़ा थ्री और फोर, फोर्टी सेवन पॉइंट वन। तो फाइनली यहाँ पे अगर आप इसे सॉल्व करोगे तो 47 1 और यहाँ पे 10, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा 47, नीचे 10 है तो पीछे से एक नंबर के पॉइंट दो, और एरिया ऑफ सेक्टर है मतलब एरिया है तो यहाँ पे क्या आएगा सेंटीमीटर स्क्वायर। चेक कर लो सेंटीमीटर क्वेश्चन में दिया है कि नहीं दिया है, क्वेश्चन में हमें सेंटीमीटर दिया है, हाँ सेंटीमीटर दिया है। तो फाइनली ये हमारा क्वेश्चन डन हो गया। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा the measure of arc of a circle is 80 degree, मतलब अपने को थीटा दिया है 80 डिग्री। देन इसके बाद इट्स रेडियस इज, रेडियस अपने को आर दिया है 18 सेंटीमीटर। देन इसके बाद find the length of an arc, अपने को क्या निकालना है, लेंथ ऑफ एन आर्क अपने को फाइंड आउट करना है। कोई भी अगर आप वन शॉट वीडियो देखोगे कोई आपको कैलकुलेशन ये सब सॉल्व करके नहीं देगा, पर मेरे इस वीडियो को देखने के बाद आपको पूरा का पूरा ये एक घंटे में पूरा का पूरा लेसन, पूरा का पूरा लेसन कवर हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, लेंथ ऑफ एन आर्क, अगर आपके इस फॉर्मूले में थीटा नहीं दिया होता तो आप वो वाला एरिया ऑफ सेक्टर वाला फॉर्मूला यूज करते। Then theta upon 360 into 2 pi r, देख लो आप फॉर्मूला 2 पाई आर। अब बस यहाँ पे आपको थीटा का वैल्यू लिख दो, 80 अपॉन 360 इंटू 3.14 लेना है, 3.14 into value of R, R 18 है। अब देखो यहाँ पे अगर आप ये देखो ये जीरो जीरो कैंसिल करोगे, कैंसिल किया, एटीन वन ज़ा एटीन टू ज़ा, एटीन का थोड़ा टेबल याद रखना, टू वन ज़ा टू फोर ज़ा, तो फाइनली फोर टू ज़ा कितना होगा eight, eight multiply by three one four. तो Omkar sir 314 multiply by 8 आप कर दो इस बार करके जल्दी दो, और आप लोग भी करो मल्टीप्लिकेशन। ये मैं इसलिए मल्टीप्लाई बता रहा हूँ कि बहुत सारे लोग रॉन्ग करते हैं इसलिए। देखो अब मैं भी तुम्हारे सामने ही मल्टीप्लाई कर रहा हूँ, यहाँ 32 आएगा, 3 कैरी, बाद में थ्री एट वन जा इलेवन, वन कैरी, बाद में एट थ्री जा ट्वेंटी फोर और twenty five, I think two five one two. तो यहाँ पे क्या है 2512 पॉइंट के बाद दो नंबर है, पीछे से दो नंबर के बाद पॉइंट दे दो। ये लेंथ ऑफ एन आर्क है, इसमें एरिया वर्ड आया क्या लेंथ ऑफ एन आर्क में? नहीं, तो यहाँ पे बस सेंटीमीटर आएगा, ये ध्यान रखना, नहीं तो अच्छे अच्छे टॉपर्स आपके मार्क्स चले जाएंगे अगर यहाँ पे लिखा, क्योंकि लेंथ ऑफ एन आर्क में एरिया वर्ड नहीं है इसलिए सेंटीमीटर आएगा, क्वेश्चन में सेंटीमीटर दिया है। तो यहाँ तक का पार्ट हमने कवर कर दिया। अब चलते हैं नेक्स्ट पार्ट की ओर। The radius of a radius of a sector of circle is 3.5, मतलब अपने को आर दिया है 3.5। देखो मैंने दोनों टाइप के सम सॉल्व करा दिए, अब ये तीसरे टाइप का सम भी सॉल्व कराऊंगा, इसमें से एक सम फिक्स आने वाला है। Length of an arc is 2.2 centimetre, length of an arc मतलब एल अपने को दिया है 2.2 centimetre, and find the area of the sector. अपने को क्या निकालना है, एरिया ऑफ द सेक्टर। अब देखो एरिया ऑफ सेक्टर हमें निकालना है, यहाँ पे थीटा है क्या नहीं है, तो सीधा सा फॉर्मूला एरिया ऑफ सेक्टर का दूसरा formula, area of sector which is equal to R by two multiply by L. R कितना है 3.5 divide by 2 multiply by L कितना है 2.2, अब आप ये इतना इजी कैलकुलेशन है कि इसको डायरेक्ट बिना पॉइंट हटाए भी कर सकते हैं। वन पॉइंट वन आएगा, then three point five multiply by one point one, thirty five को इलेवन से मल्टीप्लाई कर दो, thirty five multiply by eleven, eleven का टेबल सबको आता है, इलेवन फाइव जा फिफ्टी फाइव, फाइव कैरी थ्री, इलेवन थ्री जा थर्टी थ्री एंड थर्टी एट। तो यहाँ पे थ्री एट फाइव आया, पॉइंट के बाद वन नंबर, पॉइंट के बाद दो नंबर, दो नंबर के बाद पॉइंट लगाओ एंड सेंटीमीटर स्क्वायर आएगा क्योंकि एरिया ऑफ सेक्टर पूछा है। सोचो कैलकुलेशन के साथ सब चीजें सिस्टमेटिक में कवर कराते जा रहा हूँ, बहुत बड़ी बात है। ए टू जेड कैलकुलेशन के साथ वन शॉट वीडियो में पॉसिबल ही नहीं है कि कोई कैलकुलेशन, बस फॉर्मूले बता देंगे, बोलेंगे इस टाइप के क्वेश्चन आप सॉल्व करो। अब देखो ब्रीफ क्वेश्चन भी बता रहा हूँ। यहाँ पे रेडियस ऑफ सर्कल अपने को दिया है, आर अपने को दिया है सेवन सेंटीमीटर, अपने को लेंथ ऑफ एन आर्क मतलब हमें आर्क का लेंथ दिया है, एम बी एन का वैल्यू हमें दिया है सिक्सटी डिग्री। अगर ये सिक्सटी है तो ये भी सिक्सटी हो जाता है। अगर हमें measure of arc M B N sixty दिया है तो वो हमेशा सेंट्रल एंगल को सेम होता है। हमने सर्कल लेसन में पढ़ा है, जिसको नहीं पढ़ा होगा अभी लिख लो कि ये आर्क का मेजरमेंट हमेशा एंगल को सेम होगा, सेंट्रल एंगल प्रॉपर्टी, ऐसा बस लिख देना। देन इसके बाद अगर इसलिए हमारे एंगल एम ओ एन का जो वैल्यू है वो कितना हो जाएगा सिक्सटी डिग्री। कभी भी याद रखना अगर ये सिक्सटी है तो ये वाला भी सेम होगा, ये वाला है तो ये वाला सेम होगा। अब ये सिक्सटी आ गया। अब अपने को यहाँ पे क्वेश्चन में तीन चीजें फाइंड आउट करना है। पहला area of circle, area of circle का तो फॉर्मूला देखो, मैं तीनों चीज यहाँ पे लिख दे रहा हूँ। एरिया ऑफ सर्कल मैंने फॉर्मूला याद करा दिया है पीछे, याद करो जल्दी से, पाई आर स्क्वायर. बस यहाँ पे पाई का कुछ बोला नहीं, ट्वेंटी टू बाई सेवन, ये देखो twenty two by seven into R अपने को दिया है, आर अपने को देखो सेवन दिया है, तो यहाँ पे सेवन स्क्वायर मतलब सेवन इंटू सेवन, तो ये सेवन सेवन कैंसिल हो गया, ट्वेंटी टू बाई सेवन से मल्टीप्लाई कर दो एंड आपका एरिया आ गया, पहला क्वेश्चन सॉल्व हो गया। देन सेकंड क्वेश्चन हमें क्या बोला है, area of sector O M B N, मतलब ओ एम बी एन मतलब अपने को ये वाला सेक्टर निकालना है। तो अपन कैसे निकालेंगे, एरिया ऑफ सेक्टर का फॉर्मूला क्या है, theta upon three sixty multiply by pi r square. Theta अपने को पता है दोस्तों सिक्सटी डिग्री है, देन यहाँ पे थ्री सिक्सटी, पाई का वैल्यू थ्री पॉइंट वन फोर लेना है या ट्वेंटी टू बाई सेवन लेना है तो ले लो ट्वेंटी टू बाई सेवन। पर एरिया ऑफ सेक्टर ये सब में थ्री पॉइंट वन फोर ही लिया करो, एंड पर ट्वेंटी टू बाई सेवन ले लो क्योंकि आर का वैल्यू अपना सेवन है ना, तो सेवन का स्क्वायर। बस इसको सॉल्व कर दो, आपका आंसर आ गया। एंड देन इसके बाद आपको क्या निकालना, measure of arc M C M C N, M C N मतलब देखो क्या निकालना है आपको, एम सी एन मतलब ये वाला पार्ट निकालना है, ये वाला एम सी एन, ये वाला।
ये देखो ये, तो आप क्या करोगे, पूरे सर्कल में से, पूरे सर्कल में से ये वाले पार्ट को माइनस कर दो, ये वाले पार्ट को माइनस कर दोगे तो अपने आप आपका आंसर आ जाएगा। तो आपने पूरे सर्कल का एरिया तो निकाला ही है, आपने पूरे सर्कल का एरिया निकाला है ना दोस्तों यहाँ पे। तो आप जब थर्ड वाला आंसर लिखोगे, ये इसमें से थर्ड वाला आंसर जब लिखोगे ना, लिखोगे क्या लिखोगे, area of O M C N, इसमें बस क्या करना है, एरिया ऑफ सर्कल का जो आंसर है, एरिया ऑफ सर्कल का जो आंसर है माइनस ये जो एरिया ऑफ सेक्टर निकाला ना, इसमें से इसको माइनस कर दो, थर्ड वाला हो जाएगा। एरिया ऑफ सेक्टर आपने निकाला, एरिया ऑफ सेक्टर कौन सा, ओ एम बी एन। तो याद रखना कभी भी एरिया ऑफ सर्कल आपने निकाला उसमें से इसको माइनस कर दो, आपका थर्ड आ गया। तो ये भी आपके दिमाग में आ गया। मैंने पूरा ये इसलिए नहीं सॉल्व किया, एरिया ऑफ सर्कल आपको सिखाया हूँ, एरिया ऑफ सेक्टर मैंने पीछे सॉल्व किया एक सम, तो आपको ये भी आ गया। इसमें से इसको माइनस करके मुझे आंसर कमेंट करना है, तो मुझे लगेगा कि मेरे ने जो मेहनत किया है सच में बच्चे उसे फॉलो कर रहे हैं। अब देखो यहाँ पे हमें बोला है कि find the parts, area of parts X Y Z. हमें क्या करना है, तीनों पार्ट्स का एरिया हमें क्या करना है, फाइंड आउट करना है। बहुत ईजी है। देखो फर्स्ट पार्ट अगर तुम ध्यान से देखोगे तो फर्स्ट पार्ट मतलब एक्स, यहाँ पे उन्होंने क्वेश्चन में रेक्टेंगल लिखा है, मैंने लिखा नहीं है क्वेश्चन सिस्टमेटिक। तो रेक्टेंगल यहाँ थीटा हमें पता चल गया, फर्स्ट पार्ट के लिए थीटा कितना है 90, और ये सेक्टर है तो area of sector equal to या एरिया ऑफ पार्ट एक्स ऐसा भी लिख सकते हो, पर सेक्टर का ही फॉर्मूला आएगा, theta upon 360 into pi r square. अब मुझे बताओ थीटा आपको तो पता है 90, 360 भी आपको पता है, पाई का वैल्यू कुछ बोला नहीं है तो 22/7 ले लेते हैं। और आर जो है, आर हमेशा ये जो है ये और ये हमेशा सेम होता है क्योंकि ये रेडियस होते हैं। तो ये अगर 14 है, क्योंकि इधर का मेजरमेंट पूरा है तो अपन ये वाला देखेंगे 14 है, तो यहाँ पे 14 लिख दो, बस इसको सॉल्व कर दो, 14 का स्क्वायर है, सॉल्व कर दो तो आपको एरिया ऑफ सेक्टर मतलब एरिया ऑफ पार्ट एक्स का आपको क्या होगा, वैल्यू मिल जाएगा। सेम अगर आप वाई के लिए जाते हो, वाई के लिए जाते हो तो ये भी सेक्टर दिख रहा है, इसमें भी आपको थीटा का वैल्यू पता है कितना है, 90 है, बस हमें आर का वैल्यू चाहिए। इसमें आर जब निकालने जाओगे, ये 14 है तो ये भी कितना होगा, 14 सेंटीमीटर। अब आप क्या करोगे, ये पूरा का पूरा आपको पता है वैल्यू, ये पूरा का पूरा वैल्यू आपको पता है, उसमें से ये 14 को क्या करोगे, माइनस कर दो, ये आपको पता चल जाएगा। 21 में से 14 अगर माइनस करते हो तो 7 आता है, तो ये 7 है तो ये भी 7 है, तो आपको रेडियस यहाँ पे 7 आ गया। बस उसको लिखते टाइम अच्छे से लिखना, यहाँ पे कोई एक पॉइंट ले लेना ए, तो आप लिखना A R equal to Q R minus Q A, तो ये आपका 7 आ गया। अब बस यहाँ पे सेम वही वाला फॉर्मूला एरिया ऑफ सेक्टर वाला, theta upon 360 into pi r square.
देखो मैं कितना इजी तुम्हें बता रहा हूँ कि अगर तुम छोटा सा कॉन्सेप्ट क्लियर करते हो तो ये बड़े बड़े क्वेश्चन भी सॉल्व कर लोगे। अब तीसरे में फिर से आपको जेड निकालना है, वाई का भी हो गया, एरिया ऑफ वाई भी हो गया। अब जेड निकालना है, जेड का अगर फिगर देखोगे तो जेड कोई सेक्टर की तरह नहीं दिख रहा है, जेड ये कोई सेक्टर नहीं दिख रहा है, ये दोनों सेक्टर दिख रहे हैं, तो बहुत ईजी है। पूरा बड़ा फिगर की बात करो, जैसे आपने सर्कल में किया था, पूरा बड़ा फिगर क्या है, रेक्टेंगल है, तो एरिया ऑफ रेक्टेंगल निकालो। Area of rectangle, area of rectangle का फॉर्मूला क्या होता है, length into breadth. Length into breadth मतलब अपने को लेंथ पता है, पता है लेंथ अपने को पूरा पता है 21 है, 21 मल्टीप्लाई बाय ब्रेथ भी अपने को पता है 14, तो इसका जो भी आंसर आएगा सेंटीमीटर स्क्वायर, उसमें से अब आपको कौन से पार्ट का एरिया निकालना है, देखो ध्यान से, आपको एरिया निकालना है, आपने एक्स पार्ट का निकाल दिया, वाई का निकाला, आपको एरिया निकालना है एरिया ऑफ पार्ट जेड। आप क्या करोगे, पूरे जो बड़ा वाला पार्ट है एरिया ऑफ क्या है, रेक्टेंगल है, रेक्टेंगल है, उसमें से जो एरिया तुमने निकाला है area of part X plus area of part Y, जो भी आपका यहाँ पे आंसर आया उसमें ये दोनों आंसर को प्लस करके माइनस कर दो, मतलब यहाँ पे ये एक्स और वाई का प्लस करके जो आंसर आएगा इसमें से इसको माइनस कर दो, हो गया। मुझे ऐसा लग रहा है कि बहुत ईजी है, इस टाइप के क्वेश्चन को आपको सॉल्व करना चाहिए। अब देखो यहाँ पे ये भी क्वेश्चन मैंने बहुत डिफिकल्ट डिफिकल्ट क्वेश्चंस भी लिए कि मतलब मेरे को एक घंटे में अगर मेरे बच्चे अगर वीडियोस देख रहे हैं तो उनका पूरा प्रिपरेशन हो जाए। देखो यहाँ पे बोला है कि ये इक्विलेटरल ट्राइंगल है, इसका साइड भी हमें दिया है 14 सेंटीमीटर है, रेडियस भी हमें दिया है वो सेक्टर्स के। तो देखो सबसे पहले एरिया निकालना है, तो ये 8 क्लास का सम हो गया। एरिया और इक्विलेटरल ट्राइंगल का क्या होता है, under root three by four into side square. ये area under root three by four into side हमें पता है 14 है, 14 का स्क्वायर, इसको सॉल्व कर डालो। फर्स्ट वाला पार्ट आपका क्लियर हो गया। Then second area of any one of the sector, sector का फॉर्मूला याद है ना, theta upon three sixty into pi two into pi r square. Theta का वैल्यू अपने को दिया है, थीटा का ये इक्विलेटरल ट्राइंगल है, इक्विलेटरल ट्राइंगल है तो उसका थीटा हमेशा 60 डिग्री होता है, याद रखना। इक्विलेटरल ट्राइंगल का थीटा कितना होता है, 60 डिग्री। तो आप theta upon three sixty into r का वैल्यू पता है तो ये तो हो गया। बाद में total area of three sector, जो आंसर आएगा उसको 3 से मल्टीप्लाई कर दो तो ये तीनों के मिल जाएंगे। और एरिया ऑफ शेडेड रीजन, वही अपना बड़ा फिगर क्या है ट्राइंगल, उसका एरिया हमने निकाला ही है, उसमें से तीनों ये सेक्टर्स को माइनस कर दो, मतलब इसमें से इस ये वाले आंसर को माइनस कर दोगे अपने आप ये आ जाएगा, हो गया। कितना सिंपल सा क्वेश्चन है, अगर आपने एक क्वेश्चन अच्छे से प्रैक्टिस स्टार्टिंग के तीन किए, तीनों फॉर्मूले दिमाग में रखे तो हो गया। अब लास्ट एक्सरसाइज है, उसमें अगर हमने बस एक टाइप का क्वेश्चन सॉल्व किया, हो गया आपका पूरा का पूरा लेसन हो गया। और सोचो मैंने कितने इजी तरीके से पूरा का पूरा कवर किया। अब देखो लास्ट के मैं थोड़ा क्वेश्चन लिख देता हूँ, देन इसके बाद मैं वो भी एक्सप्लेन कर देता हूँ।
तो दोस्तों ये आज के सेशन का हमारा लास्ट क्वेश्चन है और ये लास्ट टाइप है, इससे ज्यादा कुछ नहीं है। लास्ट वाले एक्सरसाइज में अगर आपने सिस्टमेटिक इस चीजों को कंप्लीट कर लिया तो आपका अपने आप बहुत सारा पार्ट कंप्लीट हो जाएगा। अब देखो यहाँ पे क्या लिखा है कि एक सम अगर आपने लास्ट एक्सरसाइज में कवर किया तो आपको बाकी सॉल्व करने की जरूरत ही नहीं है। O is the centre of the circle, measure of arc P Q R अपने को दिया है, measure of of P Q R अपने को दिया है 60 डिग्री, तो अपना जो थीटा है वो भी कितना होगा 60 डिग्री। मैंने इसके पहले वाले ही सम में आपको समझा दिया है। तो आप यहाँ पे क्या लिखोगे, measure of arc, measure of arc, arc P Q R equal to angle P O R, measure of arc P Q R equal to measure of angle P O R. अगर ये 60 डिग्री है तो एंगल हमारा पी ओ आर भी कितना होगा 60 डिग्री, बाय प्रॉपर्टी ऑफ या तो मेजर ऑफ सेंट्रल एंगल आप लिख सकते हो, लिख देना रीजन। अब ये आपका 60 डिग्री आ गया, मतलब अपने को थीटा कितना मिल गया 60 डिग्री। अब थीटा हमें 60 डिग्री मिल गया है और हमें क्या निकालना है, find the area of shaded region. Shaded region मतलब अपने को सेगमेंट का आंसर निकालना है, एरिया ऑफ सेगमेंट निकालना है, हमेशा याद रखना। अपने को पाई का वैल्यू दिया है और यहाँ पे रूट थ्री का वैल्यू दिया है। इस टाइप के क्वेश्चन में हमें फॉर्मूला तो याद हो जाता है बट क्वेश्चन सॉल्व करना हमारे लिए बहुत बड़ा सरदर्द रहता है। तो मैं यहाँ पे आपको सॉल्व करा रहा हूँ। एरिया ऑफ शेडेड रीजन मतलब यहाँ पे अपने को सेगमेंट निकालना है, एरिया ऑफ सेगमेंट, सेगमेंट का नाम क्या आएगा P Q R, P Q R. अब देखो मैं इसे सॉल्व कैसे करता हूँ, फॉर्मूला याद रखो सबसे पहले, formula R square pi theta याद हो गया, अपन लिखते थे ना, ये देखो ऐसे याद रखो, आर स्क्वायर बाहर लिखो, आप ऐसे लिखते थे ना थीटा अपॉन 360, ये याद है कि नहीं? बस यहाँ पे क्या ले लो आगे पाई, अब याद हो गया, माइनस, देखो सब फॉर्मूले में आपको याद करवाते जा रहा हूँ, कोई भी आपके ऊपर मैंने बर्डन नहीं छोड़ा है, तो इसलिए एक नीचे प्यारा कमेंट अगर आप मुझे देख रहे हो तो होना ही चाहिए, एक तो दिल की बरसात और एक प्यारा कमेंट होना चाहिए जिससे मैं जल्दी आपके लिए और कुछ लेकर आऊँ। तो R square pi theta upon three sixty minus sine theta upon two. अब यहाँ पे आपको आर का वैल्यू दिया है हमें, आर का वैल्यू कितना दिया है 10। ओपी देखो, ओपी हमारा है, ओपी 10 है, मतलब ये अपना आर है, तो अपना आर का वैल्यू कितना होगा 10 स्क्वायर, पाई का वैल्यू 3.14, थीटा का वैल्यू कितना है 60 है दोस्तों, ये कितना है 360, ये कितना है साइन थीटा हमारा कितना है साइन, ये कितना आएगा 60 अपॉन टू। अब हमें क्या करना है, इसको सॉल्व करते जाना है। अब मेन एम हमारा ये पूरा सॉल्व करना है, और ये सॉल्व करना उतना ईजी नहीं है जितना हम लगता है। ये 100 आएगा, देखो ये 3.14, देखो ये 0 0 कैंसिल हो गया, 6 1 जा 6 6 जा, तो मतलब नीचे क्या आ गया 6 आ गया। एंड देन साइन 60 का जो वैल्यू है याद कर लेना, साइन 30 एंड साइन 60 ये वैल्यूज याद रखना। साइन 60 का जो वैल्यू होता है वो होता है अंडर रूट थ्री बाय टू और नीचे 2 है। बहुत सारे लोग ये 2 2 कैंसिल मत कर देना। देन यहाँ पे ये 100 है, मैं जैसे सॉल्व कर रहा हूँ वैसे ही अगर आप सॉल्व करोगे तो कोई दिक्कत नहीं होगा। ये 2 नीचे ले लो तो ये रूट थ्री हो गया, 2 नीचे हो गया तो 2 नीचे आएगा तो 2 2 जा फोर हो जाएगा, तो इसलिए यहाँ पे फोर लिखा। देन नेक्स्ट स्टेप में ये हंड्रेड ऐसे ही रहेगा, थ्री पॉइंट वन फोर भी ऐसे ही रहेगा, सिक्स ऐसे ही रहेगा, माइनस अंडर रूट थ्री का फॉर हमें वैल्यू दिया है वन पॉइंट सेवन थ्री टू, उन्होंने यही दिया है कि वन, उन्होंने वन पॉइंट सेवन थ्री दिया है, टू नहीं दिया तो मैं टू नहीं लिख रहा हूँ, पर एक्चुअली वन पॉइंट सेवन थ्री होता है, थ्री टू होता है, पर उन्होंने नहीं दिया तो मैं नहीं लिखूंगा फोर। देखो यहाँ तक का पार्ट मैंने लिख दिया है। अब हमेशा कोशिश करने का कि जो न्यूमर, जो डिनोमिनेटर है वो सेम होना चाहिए। वैसे भी आप सॉल्व कर सकते हो, क्रॉस मल्टीप्लाई करो, नॉर्मल से सॉल्व करो, कोई दिक्कत नहीं है, पर कैलकुलेशन फास्ट करने के लिए नीचे का डिनोमिनेटर सेम करो। तो देखो अगर मैं यहाँ पे टू से मल्टीप्लाई करता हूँ तो ये ट्वेल्व होगा, यहाँ पे भी सेम करना है तो ट्वेल्व दोनों में कॉमन आता है, फोर और सिक्स में पहला ऐसा नंबर कॉमन कौन सा आता है, ट्वेल्व आता है। पर आप टेंशन मत लेना, आप क्रॉस मल्टीप्लाई करके कैलकुलेशन अपने हिसाब से कुछ भी कर सकते हो। तो यहाँ पे मैं टू से मल्टीप्लाई कर रहा हूँ तो ऊपर भी करूँगा, देन यहाँ पे मैं थ्री से मल्टीप्लाई कर रहा हूँ क्योंकि मुझे ट्वेल्व नीचे बनाना है तो ऊपर भी थ्री से मल्टीप्लाई करूँगा। तो फाइनली अब देखो फाइनली मेरा जो वैल्यू है वो क्या आएगा, पूरा कैलकुलेशन करके दिखाऊंगा। हंड्रेड ये इससे मल्टीप्लाई होगा तो सिक्स पॉइंट टू एट हो जाएगा, अपॉन नीचे ट्वेल्व, ये कितना हो जाएगा, थ्री से मल्टीप्लाई होगा तो one seventy three multiply by three, three three जा नाइन, थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, टू कैरी, थ्री वन जा थ्री और फाइव, तो ये कितना हो जाएगा फाइव पॉइंट वन नाइन, क्योंकि पॉइंट के दो नंबर है इसलिए, और नीचे ट्वेल्व। अब यहाँ पे एक सबसे मज़ेदार बात क्या हो गई, कलर चेंज कर देता हूँ क्योंकि रेड कलर उतना दिखता नहीं है। ट्वेल्व कॉमन है तो नीचे वन टाइम लिखेंगे और इसमें से इसको माइनस कर देंगे तो सिक्स पॉइंट टू एट से एक, एक स्टेप में माइनस करके दिखाना, मैं डायरेक्ट कर रहा हूँ फाइव पॉइंट वन नाइन, एट में से अगर नाइन माइनस तो नहीं होगा, एटीन में से नाइन गया तो यहाँ पे नाइन आया, देन इसके बाद वन में से वन गया क्योंकि वन इसको दिया था, यहाँ पे जीरो आया, देन सिक्स में से फाइव गया तो यहाँ पे वन आया, तो यहाँ पे फाइनली गया वन पॉइंट जीरो नाइन, इसमें से इसको माइनस करके। अब देखो यहाँ पे अब तुम्हारे पास ऑप्शन है, या तो आप इसको ट्वेल्व से डायरेक्ट डिवाइड करो, ये भी एक ऑप्शन है, या तो पहले इसको कर लो। देखो वैसे भी कर सकते हो, इसको अगर मैं डिवाइड कर रहा हूँ, इसको इससे मल्टीप्लाई करके वन जीरो नाइन कर दो, उसको ट्वेल्व से डिवाइड करो, ऐसे भी कर सकते हो, या तो इसका इसका कैलकुलेशन कर लो। ये देखो इसका हाफ कितना होगा सिक्स, इसका हाफ कितना होगा फिफ्टी, इसका हाफ कितना होगा थ्री, इसका हाफ कितना होगा ट्वेंटी फाइव। तो finally twenty five multiply by one point zero nine divide by three. अब थ्री को ट्वेंटी फाइव से पहले डिवाइड कर लो, देखो three divide by twenty five, three eight ज़ा ट्वेंटी फोर, यहाँ पे वन, तो यहाँ पे जीरो ले रहा हूँ तो यहाँ पॉइंट दूंगा, थ्री थ्री ज़ा नाइन, फिर से यहाँ पे वन, फिर से ऐसी थ्री थ्री आते ही रहेगा। तो अब इसका इसका डिवीजन किया तो कितना है एट पॉइंट थ्री थ्री, तो finally eight point three three multiply by one point zero nine, तो मतलब एट थ्री थ्री को वन ज़ीरो नाइन से आप मल्टीप्लाई करो। अब देखो ये मल्टीप्लाई आप नॉर्मल सा कर सकते हो, बिना मतलब का टाइम जाएगा, इसलिए मैं इसको लास्ट मल्टीप्लाई ऐसा है कि मैं फर्स्ट कर रहा हूँ। तो देखो मैं यहाँ पे eight point three three, please कोई मोबाइल से नहीं करेगा, one point zero nine, video बड़ा ना हो इसलिए मैंने किया। तो यहाँ पे फाइनली मैंने मल्टीप्लाई किया तो मेरा आंसर आया nine point zero seven nine seven. जो भी आंसर आया मैंने यहाँ पे सिस्टमेटिक हमने यहाँ पे लिख दिया। अब ये क्या है मेरा एरिया, एरिया लिखा है तो एरिया ऑफ सेगमेंट है तो क्या आएगा सेंटीमीटर स्क्वायर। तो फाइनली कैलकुलेशन कैसे करना क्या करना मैंने आपको बता दिया, ये नॉर्मल सा आप कर सकते हो, तो इसलिए मैंने टाइम बचे इसलिए डायरेक्ट कर दिया। तो वीडियो हमारा अराउंड वन एक घंटा पाँच मिनट का गया है, एक घंटा पाँच मिनट के आसपास हमारा वीडियो गया है, पर मैंने इसमें ए टू जेड कोई भी ऐसा क्वेश्चन नहीं कि मैंने जो छोड़ा है, पूरा का पूरा क्वेश्चन कवर करा दिया है। बहुत बड़ी बात मेरे लिए भी है कि मैंने अगर इस लेसन को एक घंटे के अंदर फिनिश किया है तो दोस्तों प्लीज़ अपने दोस्तों तक इस वीडियो को शेयर करो। अगर आपने शेयर किया, 500 लाइक का टारगेट दे रहा हूँ, 500 लाइक और भरमार कमेंट की हो जानी चाहिए, तो जल्दी ही आपका जो डिमांड रहेगा दूसरे वीडियो का मैं जल्दी फुलफिल कर दूंगा। ऐसी मैं अलजेब्रा एंड ज्योमेट्री के बहुत ईजी आपको चीज़ें कंप्लीट करा दूंगा। साइंस का अगर आपको चाहिए तो साइंस की भी चीज़ें मैं आपको ईजी ईजी ट्रिक ये सब करवा दूंगा, बस आप लोगों तक इसे शेयर करो। तो वीडियो को देखने के लिए दिल से thanks, thank you so much दोस्तों, एंड जय हिंद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।